नमस्कार मित्रों, UPPCS प्रारंभिक परीक्षा के अभियान को आगे बढ़ाते हुए हम लोग 2017 के पेपर को देखते हैं। और ये रहा क्वेश्चन नंबर वन। ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द संदर्भित है। विकल्पों पे आए हम लोग। ए पुजारी के लिए, बी स्त्री के लिए, सी गाय के लिए, डी ब्राह्मण के लिए। अघन्य शब्द, अघन्य शब्द का अर्थ होता है न मारने योग्य, न मारने योग्य। और ये शब्द जो है वो गाय के लिए प्रयुक्त किया गया है। गाय चूंकि ऋग्वैदिक काल में बहुत महत्वपूर्ण थी बच्चों, गाय दक्षिणा की वस्तु थी प्रमुख रूप से देखिए। इसके अलावा अगर आप देखो तो ऋग्वैदिक कालीन जो अर्थव्यवस्था थी वो पशुचारण अर्थव्यवस्था थी, और गाय का इसमें पशुओं में गाय का विशेष महत्व, अघन्य शब्द इस बात को स्पष्ट करता है कि गाय का बहुत महत्व दूध के लिए विशेष रूप से उल्लेखनीय है। गाय की सुरक्षा महत्वपूर्ण है। गविष्ट शब्द का प्रयोग भी ऋग्वेद में मिलता है, जो युद्ध के पर्याय के अर्थ में लिया गया है। इसका मतलब यह है कि गाय को लेकर के युद्ध भी होते थे। चूंकि ऋग्वैदिक कालीन अर्थव्यवस्था मूलतः पशुपालन या पशुचारण अर्थव्यवस्था थी, क्योंकि लगभग मोर आर लेस ग्यारह हजार श्लोकों में, अगर हम एग्जैक्ट जो किताबें लिखती हैं दस हजार चार सौ बासठ श्लोकों में अगर हम देखें तो मात्र चौबीस श्लोक में हमें कृषि का उल्लेख मिलता है, कृषि का उल्लेख मिलता है। इसका मतलब यह है बच्चों कि कृषि गौण है ऋग्वैदिक काल में, पशुचारण अर्थव्यवस्था है। और इसीलिए यह भी माना जाता है कि एक कॉन्सेप्ट जो डेवलप होके आता है कि पशुचारण अर्थव्यवस्था की चरम परिणति जो है, या पशुचारण अर्थव्यवस्था एक निर्वाह अर्थव्यवस्था है। अगर इसको हम सीक्वेंस में डेवलप करें, पशुचारण अर्थव्यवस्था एक निर्वाह अर्थव्यवस्था, निर्वाह अर्थव्यवस्था की चरम परिणति कबायली समाज है, कबायली समाज पुरुष प्रधान होता है, इसलिए देवताओं की प्रधानता यानी इंद्र प्रधान है। कई चीजें यहां से निकल कर आ रही कि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी क्यों है। लेकिन यहां कॉन्टेक्स्ट ये है बच्चों कि गाय को बहुत महत्वपूर्ण इसलिए माना गया है कि दक्षिणा में दी जाती थी और इसके दूध से तमाम तरह के डिशेस बनाते थे, व्यंजन बनाते थे, इसलिए प्रयुक्त किया गया है। Is it clear?
अगले क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में ग्यारह सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है? ग्यारह सिरों के बोधिसत्व। क्वेश्चन पर पहले हम लोग आते हैं, देखते हैं विकल्प क्या है, फिर इसकी व्याख्या करते हैं। A Ajanta, B Ellora, C Kanheri और डी कार्ले। इसमें सी कन्हेरी में है और यहां कहा जाता है लगभग 109 गुफा के आसपास मिलते हैं, जो 300 बीसी से शुरू होकर के और लगभग नौवीं सदी तक का मिलता है और ये विशालतम समूह में है ये कन्हेरी। यहां से 11 सिरों के बोधिसत्व का प्रमाण मिलता है। अगर आप देखो बोधिसत्व की जो संकल्पना है वो महायान शाखा में देखी जाती है। महायान बौद्ध धर्म की एक शाखा है। कुषाण काल में, कनिष्क के काल में जब बौद्ध धर्म का पुनः विभाजन हुआ तो महायान एक शाखा आई। महायान शाखा में ही बोधिसत्व की संकल्पना है। बोधिसत्व वह व्यक्ति है। अच्छा, यहां एक चीज और क्लियर कर दे, बोधिसत्व व्यक्ति के रूप में भी हो सकता है, पशु के रूप में भी हो सकता है। तो बोधिसत्व की जो संकल्पना है वो ये है कि जो व्यक्ति स्वयं निर्वाण प्राप्ति के बाद अन्य के लिए प्रयास करे, अन्य के लिए प्रयासरत हो, वह बोधिसत्व कहलाता है। यानी यहां एक वेलफेयर से जुड़ी हुई बात देखने को मिलती है, कल्याण से संबंधित सोशल इंटरेस्ट में काम करने वाले को आप बोधिसत्व के रूप में देख सकते हैं। जैसे आजकल बहुत सारे लोग, अगर तुलना करना चाहो आप, तो आजकल बहुत सारे जो एनजीओज हैं, उस एनजीओज में बड़ी बड़ी पर्सनालिटियां I A S, I F S, I I T N वगैरह, ये सब छोड़ करके लोगों की सेवा में लगे हुए हैं। तो ये इनको बोधिसत्व शब्द से तो हम संदर्भित नहीं करेंगे, लेकिन कमोबेश कैरेक्टर इनका यही है, सोशल इंटरेस्ट में काम कर रहे हैं। चाहे वो अरुणा राय हो, संदीप पांडे हो, और राजेंद्र सिंह जलपुरुष हो, बहुत सारे लोग मिल जाएंगे आपको, अरुंधति राय हो, यद्यपि ये थोड़ी विवादास्पद भी रही हैं, लेकिन कुल मिलाकर अगर आप इनको देखो। अच्छा, शेष विकल्पों में अगर आप जाओ तो अजंता एलोरा की गुफा विशेष रूप से उल्लेखनीय है। गुप्त काल में अजंता एलोरा को वाकट की इसमें है विशेषता, एलोरा में भी शैलकृत गुफाओं के प्रमाण में, कार्ले में भी चैत्य वगैरह के, कार्ले का चैत्य विशेष रूप से उल्लेखनीय माना गया है। अच्छा, एक और खास बात है कि ये चारों गुफाएं आज की तारीख में महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र। तो ये भी एक उल्लेखनीय क्वेश्चन है, इन फ्यूचर बन सकता है, क्योंकि कभी-कभी पर्टिकुलर किसी प्लेस को वर्तमान से जोड़ करके भी पूछ लेते हैं कि इनमें ये कहाँ सिचुएटेड है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण चीज बन गई कि ये चारों महाराष्ट्र में ही है।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए, पश्चिमी गोदावरी जिले के गुंटूपल्ली में प्रारंभिक चैत्य गृह और विहार चट्टानों को काटकर बनाए गए हैं। दो, पूर्वी दक्कन के चैत्य और विहार साधारणतः चट्टानों को काटकर बनाए गए हैं। विकल्पों पर आते हैं हम लोग। इन कथनों में से केवल एक सही, केवल दो सही, एक तथा दो दोनों सही है, ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। तो इनमें बच्चों सी यानी दोनों सही है। सामान्य रूप में अगर आप देखो तो पूरा जो एरिया है बच्चों, पूरा एरिया हम इसको ले, अगर विंध्याचल पर्वत को हम एक विभाजक रेखा मान ले तो ये पठारी एरिया है, ये पूरा पठारी एरिया है और इन्हीं पठारों को काट काट करके तमाम गुफाओं का निर्माण, अभी जो पिछले क्वेश्चन में मैंने देखा अजंता, एलोरा, कार्ले, कन्हेरी और थोड़ा आंध्रा वगैरह को ले ले, नागार्जुन कोंडा, अमरावती, ये सब बौद्ध धर्म से प्रेरित पूरा स्थल हैं जिसमें चैत्य विहार वगैरह के प्रमाण मिलते हैं। क्योंकि ये पूरा एरिया ही पठारी है तो साधारण सी बात है कि किसी भी प्रकार की वास्तुकला या स्थापत्य कला से संबंधित जो सृजन होगा वो चट्टानों को काट करके ही बनाया जाएगा। यहाँ प्लेन एरिया बहुत कम है। तो इस तरह से वैसे भी अगर आपको अब देखो इस क्वेश्चन में इतिहास से जरूर जोड़ा गया है, लेकिन अगर आप इसकी ज्योग्राफी थोड़ी भी पढ़े होंगे, दक्कन के पठार वगैरह के बारे में पढ़े होंगे, तो आपके दिमाग में स्वतः आ जाएगी कि बिहार और चैत्य या गुफा जो भी बनाई जाएगी वो साधारणतः चट्टानों को काट करके ही बनाई जाएगी। Is it clear? तो इस तरह से इसमें हम सी विकल्प सही मानते हैं। ए चौथा क्वेश्चन, सूची वन तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर चुनिए। सूची वन, सूची टू। ए गंधार कला, बी जूनागढ़ शिलालेख, सी मिलिंद पन्नो, डी तक्ष शिलालेख। मिलान करने में आओगे मिनांडर, पथिक, कुषाण, रुद्रदामन। अब गंधार कला को सीधे सीधे आप कुषाण कला से जोड़ लो, जूनागढ़ लेख रुद्रदामन से जोड़ दो, मिलिंद पन्हो मिनेंडर से जोड़ दो और तक्षशिला लेख पथिक से जोड़ दो। तो A three B four, A three B four, C one और डी टू, तो इसमें सी विकल्प सही हो गया। बच्चों आप जानते हो कि गांधार कला जो थी गांधार कला ये बहुत इंपॉर्टेंट मेंस के लिए भी अक्सर UPSC मेंस में और स्टेट में भी पूछे जाते हैं। गांधार कला पश्चिम के प्रभाव से विकसित हुई कला थी। याद करो, अगर आपने थोड़ी बहुत आ, कला के बारे में अगर स्टडी की होगी तो हेलेनिस्टिक कला जो शुरू होती है सिकंदर के साथ, वही हेलेनिस्टिक कला पर्टिकुलरली किसी प्लेस से जब डिटरमाइन होती है तो वो गांधार कला के रूप में आती है और स्पेशली ये कुषाण काल में विकसित होती है। ये एक रियलिस्टिक यानी यथार्थवादी कला है। इसमें काले स्लेटी पत्थरों का प्रयोग किया गया है। इसमें बुद्ध की मूर्तियों को मूछ, दाढ़ी और इस सब में चित्रित किया गया है। बुद्ध को जो है उनकी मूर्तियां बनाई गई हैं और ग्रीक देवता अपोलो से तुलनीय मानी गई है। तो इस तरह से इस कला में एक यथार्थवाद का पुट है गांधार कला में। तक्षशिला, पुष्कलावती, जेद्दा और बामियान ये गांधार कला के प्रमुख केंद्र। यानी एक तरह से मैंने जो बोल दिया, आप इतना ही पूरा मेंस में लिख देंगे तो बहुत अच्छा नंबर मिल जाएगा। स्थान बता दिया, विषय वस्तु बता दिया, रॉ मटेरियल बता दिया और प्रेरणा स्रोत बता दिया, तुलना भी कर दिया यूरोप से। और इसमें अगर पुट देना चाहते हो तो जैसे ग्रीक और रोमन दोनों का प्रभाव है, पगड़ी वगैरह को हम रोमन प्रभाव के अंतर्गत देख सकते हैं और डिटेल में अगर चाहो तो फिर मेंस ओरिएंटेड हो जाएगा पूरा। इस तरह से भी इनको हम देख सकते हैं। जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन का है। आप जानते हैं जूनागढ़ अभिलेख पहला अभिलेख है जो संस्कृत में है। संस्कृत में उत्कीर्णित यह पहला अभिलेख। आप जानते हैं बच्चों की सबसे पहला जो अभिलेख है वो पिपराहवा अभिलेख ब्राह्मी लिपि में माना जाता है, जो बुद्धकालीन है कमोबेश सबसे प्राचीन भारत के संदर्भ में वही है। वैसे तो सबसे प्राचीन भारत के संदर्भ में जो अभिलेख है वो बोगज कोई है, लेकिन वो भारत में नहीं। लेकिन भारत से संदर्भित या संबंधित इसलिए है क्योंकि उसमें इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य नामक वैदिक देवताओं को उल्लेखित किया गया। जो खत्ती और मितन्नी जो कबीलों के बीच संधि हुई थी, इसमें ये गवाह के रूप में पेश किए। बोगज कोई अभिलेख में इन्हीं बातों का उल्लेख मिलता है। तो इस तरह से इनको हम देख सकते हैं। मिलिंद पन्हो ये नागसेन की रचना है बच्चों। नागसेन एक बुद्धिस्ट था, बौद्ध धर्म का अनुयायी था नागसेन। नागसेन और ये मिनेंडर, जिसे मिलिंद मिलिंद के रूप में भी दर्ज किया गया है। तो मेनेंडर जो था वो इंडो बैक्ट्रियन शासक था, डेमेट्रियस कुल का ही ये शासक था। मेनेंडर के बारे में कहा जाता है कि मेनेंडर और नागसेन के बीच बौद्ध धर्म में स्पेशली और डेप्थ में अगर आप जाएं तो निर्वाण की प्रकृति को लेकर संवाद हुआ था।
कि निर्वाण का स्वरूप क्या है। इसी स्वरूप को लेकर के दोनों के बीच शास्त्रार्थ टाइप का हुआ, संवाद हुआ और अंत में मिनेंडर इतना प्रभावित हुआ नागसेन के कि बौद्ध धर्म को अपना लिया। और इस ग्रंथ में बहुत सारे लगभग 75 प्रकार के व्यवसायों का भी उल्लेख मिलता है। आप जानते हैं कि मिनेंडर या इंडोबैक्ट्रियन शासकों ने ही सबसे पहले स्वर्ण सिक्के जारी किए और इसके स्वर्ण सिक्के यानी मिनेंडर के जो स्वर्ण सिक्के थे ये भड़ौच के बाजार में खूब चलते थे। भड़ौच यानी आज के गुजरात को अगर आप देखें तो, तो इस तरह से इनको देख सकते हैं कि भड़ौच के बाजार में खूब जो है ये चलते थे। Is it clear? और लास्ट में तक्षशिला जो लेख है इसमें पतिक नामक व्यक्ति का उल्लेख है। ये कोई बहुत बड़ी पर्सनालिटी नहीं थी, सामान्य रूप में इनको हम देख सकते हैं। तो इस तरह से इनको देखा जा सकता है। बराबर पहाड़ी की गुफाओं के विषय में निम्नलिखित में से कौन एक सही नहीं है? ए, बराबर पहाड़ी पर कुल चार गुफाएं हैं, ठीक। तीन गुफाओं की दीवार पर अशोक के अभिलेख उत्कीर्ण है। सी, ये अभिलेख इन गुफाओं को आजीवकों को समर्पित होने का उल्लेख करते हैं। डी, ये अभिलेख ईसा पूर्व छठी शताब्दी के हैं। तो गौर से देखो, सही नहीं है इसमें पूछा है, तो इसमें डी कि ये छठी सदी ईसा पूर्व के हैं, नहीं, ये बेसिकली मौर्य काल में उत्कीर्ण करवाए गए हैं। बराबर की जो गुफाएं हैं, पहाड़ी है, ये बिहार में है। और आप जानते हैं कि अशोक और उसके पौत्र दशरथ ने बहुत सारी गुफाएं उत्कीर्ण करवाई थी। उसमें अगर आप देखो जो बराबर की पहाड़ी और नागार्जुन की पहाड़ी पर है, उनमें सुदामा गुफा, गोपी गुफा, विश्व झोपड़ी, लोमस ऋषि, बड़थिखा जैसे गुफाओं का उल्लेख मिलता है। तो अशोक और उसके पौत्र दशरथ ने इन सबको, स्पेशली अगर आप देखो तो लोमस ऋषि, बड़थिका और गोपी गुफा दशरथ से है, विश्व झोपड़ी और सुदामा, कर्ण चोपड़ की गुफा अशोक से संबंधित है। तो इस तरह से अशोक और दशरथ ने इन गुफाओं को उत्कीर्णित करवाया था और आजीवक संप्रदाय को ये दी गई थी। इनमें ब्राह्मी लिपि में बहुत सारी चीजों का उल्लेख है। तो ये अशोक के जो अभिलेख हैं, ये अभिलेख ब्राह्मी लिपि में, ब्राह्मी लिपि, इस तरह से इनको हम देख सकते हैं कि कैसे ये जो है महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन।
सूची ए को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोट से सही उत्तर चुनिए। ये तीर्थंकरों से संबंधित है। A Adinath, B Mallinath, C Parshvanath और डी संभवनाथ। यानी इनके जो प्रतिमा लक्षण है या प्रतीक हैं, जो सिंबल है एक तरह से, उनको आप देखो। तो इनमें देखो आप, तो एक एक को मिलान कर लो। आदिनाथ जिन्हें हम क्या कहते हैं, ऋषभदेव भी कहते हैं, यानी पहले तीर्थंकर। बच्चों जैन धर्म में 24 तीर्थंकरों की संकल्पना है। 24 तीर्थंकरों में पहले तीर्थंकर का नाम जो था वो आदिनाथ, अरिहंत और जिनेंद्र भी कहा जाता है इन लोगों को जो तीर्थंकर होते हैं। तीर्थ का अर्थ होता है नियम और कर का अर्थ होता है पालन करने वाला, यानी नियमों का जो पालन करने वाला होता है उसे हम तीर्थंकर कहते हैं। जैन धर्म में 24 तीर्थंकर की संकल्पना है, लेकिन इसमें 23वें और 24वें की ही ऐतिहासिकता है। शेष के बारे में ऐतिहासिक संदर्भ में हम कुछ नहीं कर सकते। अब इनके हम अगर प्रतिमा लक्षणों को मिलाएं बच्चों, तो आदिनाथ का प्रतीक वृषभ है, मल्लिनाथ का जल कलश है, पार्श्वनाथ का सर्प है और संभवनाथ का अश्व है। तो इस तरह से अगर आप मिला दें तो क्लियर हो गया कि ए वन आ गया एक में, मल्लिनाथ में फोर आ गया, तो यही ए, ए सही हो जाएगा। अच्छा, इन तीर्थंकरों में अगर देखो तो इनको आदिनाथ को कैलाश पर्वत पर मुक्ति मिली थी, यानी कैवल्य की प्राप्ति हुई थी। मल्लिनाथ और पार्श्वनाथ, संभवनाथ, ये तीनों को अगर आप देखो तो संवेद पर्वत पर, संवेद पर्वत पर मिली थी। महावीर स्वामी को पावापुरी में मुक्ति मिली थी। और एक नेमिनाथ है, नेमिनाथ को जो है वो गिरनार पर्वत पर, यानी गुजरात में गिरनार पर्वत पर आने वाले समय में अब ये पूछे जा सकते हैं, मुक्ति स्थल के रूप में भी पूछे जा सकते हैं। तो सामान्य रूप में माना जाता है कि पहले तीर्थंकर हैं, मतलब आदि, आदिनाथ, नेमिनाथ और महावीर स्वामी, इन्हीं के अलग अलग हैं और शेष जितने भी तीर्थंकर सबको संवेद पर्वत पर कमोबेश मुक्ति की प्राप्ति हुई है। तो इन फ्यूचर आपसे यह प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं कि इन लोगों की मुक्ति स्थल क्या है। तो इन तीनों के तो संवेद पर्वत ही है, इनका कहाँ है कैलाश पर्वत, नेमिनाथ का कहाँ है गिरनार, और महावीर स्वामी जो चौबीसवें हैं पावा।
तो कल को इस पे एक बहुत बढ़िया सा प्रश्न बन सकता है, एक तरफ तीर्थंकर, एक तरफ इनके मुक्ति स्थल को, तो एक नया क्वेश्चन आपके सामने आ गया। तो इसको दिमाग में रखें कि कैसे कैसे स्थल इससे जुड़ जाते हैं। हाँ, कॉन्सेप्ट बेस्ड भी क्वेश्चन जो आप जैन धर्म के सिद्धांत वगैरह पढ़ेंगे, शिक्षाएं पढ़े होंगे, तो उनमें भी आप इनको देख सकते हैं। एक चीज और इसमें से शेयर करना चाहूंगा कि मल्लिनाथ जो हैं, इनके बारे में कहा जाता है बच्चों कि ये स्त्री तीर्थंकर थे। स्त्री तीर्थंकर, कुछ लोग कहते हैं स्त्री तीर्थंकर थे। Is it clear? तो इस तरह से इनको हम देख सकते हैं। अगला, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। ए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, बी राजस्थान में, सी बुंदेलखंड में और डी रुहेलखंड में। तो मत्स्य जनपद राजस्थान और इसकी जो राजधानी थी वो विराटनगर। विराटनगर। बच्चों आप जानते हैं कि 600 बीसी के आसपास जो हमें राजनैतिक गतिविधियां दिखाई देती हैं उनमें 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। महाजनपद थे। इन महाजनपदों का जो उल्लेख है उनमें सबसे पहला जनपद जिसका उल्लेख है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वो है काशी का। ध्यान रखेंगे, काशी का सबसे पहले उल्लेख है। कहां से मिलता है उल्लेख? अंगुत्तर निकाय, महावस्तु, ये दो बौद्ध ग्रंथ हैं और एक तीसरा भगवती सूत्र, यानी तीन ग्रंथों में 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। इन महाजनपदों में राजस्थान में जो वर्तमान राजस्थान में जो महाजनपद था उसे हम मत्स्य जनपद कहते हैं। विराटनगर कहा जाता है कि ये वही जगह है जहां पर पांडवों ने अज्ञातवास किया था। बाद में यहीं की एक राजकन्या का विवाह अभिमन्यु के साथ और उन्हीं के पुत्र थे परीक्षित। थोड़ा सा अगर महाकाव्यों के संदर्भ में आप जाते हैं तो इसको आप देख सकते हैं कि अच्छा हाँ, ये चीजें यहां से दिखाई देती हैं। Is it clear? और तो पश्चिम उत्तर प्रदेश में आप जाओगे तो मथुरा आ जाएगा, अन्य कुछ छोटे मोटे क्षेत्र भी आ जाएंगे, उसके महाजनपदों के क्षेत्र आ जाएंगे। 16 महाजनपदों में अगर आप उत्तर में जाओगे तो आपको, सुदूर उत्तर में जाओगे तो आपको गांधार और कंबोज मिल जाएंगे। फिर इधर कुरु आ जाएगा, फिर मत्स्य आ जाएगा, फिर अवंती आ जाएगा, अस्मक आ जाएगा नीचे। फिर उत्तर प्रदेश में आप जाओगे तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, जैसे वत्स, काशी, कोसल और पांचाल, जैसे सूरसेन जिसकी राजधानी मथुरा थी, चेदी जैसे जनपद मिल जाएंगे। फिर शेष बिहार में आपको मिल जाएंगे, चाहे वो मगध हो, अंग हो, बज्जी हो और जो है इसके अलावा वैशाली हो, बहुत सारे आपको गणतंत्र और राजतंत्र दोनों के प्रमाण मिल जाएंगे। तो इस तरह से हम इन महाजनपदों को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन।
जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? A Mohammad Shah, B Hussain Shah, C Mubarak Shah और डी इब्राहिम शाह। जौनपुर राज्य के बारे में थोड़ा सा बता दूं बच्चों कि जौनपुर जो शहर है इसे फिरोज तुगलक ने बसाया था अपने बड़े भाई मोहम्मद बिन तुगलक की याद में, क्योंकि मोहम्मद बिन तुगलक को जौना खां भी कहा जाता था, जौना खां भी कहा जाता, जौना खां के नाम से जाना जाता है। तो जौनपुर राज्य जो है उसी शहर उसी के नाम पर स्थापित किया गया था। और सुल्तान महमूद का ही वजीर था जो है एक ख्वाजा करके, ख्वाजा उसे बाद में आ, सरकी की उपाधि दे गई, तो सरकी राजवंश की स्थापना हो गई। और फिर उस तुगलक के बाद जब आ, तुगलक सत्ता पतनोन्मुख हो गई, उसी समय इस राज्य की स्थापना हुई। और इससे हम पूर्व का स्वामी कहते हैं, पूर्व का सिराज भी कहते हैं। इस वंश में बहुत सारे सुल्तान हुए, जिनमें अगर इस विकल्प के अनुसार अगर आप देखोगे तो लास्ट जो अंतिम शासक था वो हुसैन शाह सरकी था। इसी के साथ ही सरकी वंश का अंत होता है, क्योंकि बहलोल लोदी ने जौनपुर राज्य को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया। यहीं पर तमाम मस्जिदों का निर्माण हुआ, चाहे वो अटाला मस्जिद हो और चाहे अन्य जो मस्जिद हो। इस तरह से हम जौनपुर को देख सकते हैं। जौनपुर शिक्षा का एक केंद्र भी था। कैसे जो है शेर शाह सूरी यहाँ जो है इसको, इस क्षेत्र को जीतता है, इसको भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखो तो आ, ये टर्की जो शासक थे, स्पेशली हुसैन शाह को अगर आप देखो तो इसके काल में ख्याल गायकी, ख्याल गायकी को पसंद किया गया था, इसने संरक्षण दिया था ख्याल गायकी को। और बाद में अगर आप देखोगे तो मोहम्मद शाह रंगीले के काल में जो मुगल बादशाह था, आदारंग और सदारंग ने जो है ख्याल गायकी को संरक्षण दिया। इसी ख्याल से ही मुक्ति मुक्त हुई संगीत कला तो ठुमरी के रूप में आती है, टप्पा के रूप में आती है। तो यानी जो संगीत का विकास हो रहा है उसको भी आप इस तरह से देख सकते हैं कि कैसे ध्रुपद से जो है ख्याल गायकी, ख्याल से ठुमरी, फिर टप्पा और तमाम तरह की गायकी विकसित हुई। यानी बंधे बधाए नियमों से मुक्त होने वाले, अलाप से मुक्त वाली जो स्थिति थी, स्वतंत्र रूप में। अलाप से क्या मतलब कि जो बंधे बधाए नियम उनसे मुक्त।
अकबर के शासनकाल में दक्कन में निम्नलिखित पद्धतियों में से कौन सा भूराजस्व वसूली का प्रचलित आधार था? ए कनकोट, बी हल की संख्या, सी जब्त और डी गल्ला बख्शी। तो सी जाप्ती प्रणाली ही थी। कनकोट अनुमान आधारित थी, गल्ला बख्शी नाम से स्पष्ट है कि रास बटाई, इसी को गल्ला बख्शी आप कह सकते हैं, लांक बटाई और जो है खेत बटाई वाली पद्धतियां थी। तमाम तरह की पद्धतियां जो है यहाँ दिखाई देते हैं और जो जहां उपयुक्त हो सकती थी उसी हिसाब से सुल्तान मतलब बादशाहों ने एग्जीक्यूट किया पद्धतियों को। हम इनको इस तरह से भी देख सकते हैं कि कैसे महत्वपूर्ण मानी गई है। अगले क्वेश्चन को देखो, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? A father Anthony Monserrate, D Francisco Pelsaert, C Niccolo Manucci और डी फ्रांकवायस बर्नियर। इसमें फ्रांसिस्को पल्सर्ट था। बच्चों ये डच व्यापारी था, डच व्यापारी जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसको जो है उसी से जुड़ा हुआ था, व्यापार वाणिज्य के सिलसिले में यहाँ आया था जहांगीर के काल में। आप जानते हैं कि डचों ने भी 1605 में सबसे पहले मसूलीपट्टनम अपनी फैक्ट्री की स्थापना की। धीरे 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 इनका मेन केंद्र पुलीकट हो गया, फिर अन्य जगह पूर्व में भी बसे, धीरे धीरे बंगाल तक, बिहार तक पहुंच गए, गुजरात तक पहुंच गए, यानी दक्षिण में भी, पश्चिम में भी, पूर्व में भी, कमोबेश विभिन्न जगहों पर इन्होंने अपना विस्तार किया। अन्य विकल्पों पर अगर आप जाओगे तो फादर मॉन्सरेट, ये फादर मॉन्सरेट वही है जिसको मुराद का शिक्षक नियुक्त किया था। किसने? अकबर ने। आप जानते होंगे कि मुराद और दानियाल जो थे वो अकबर के जी काल में ही मृत्यु उनकी हो गई थी अतिशय मदिरापान के कारण। इसके अलावा अगर आप निकोली मनुकी को देखो, मनुची एक तोपची के रूप में भी जाना जाता है जो है, और ये उत्तराधिकार के युद्ध के समय भी वर्तमान था। फ्रांस फ्रंकवायस बर्नियर, बर्नियर भी शाहजहां के काल के बारे में बहुत सारी बातों को बताता है। स्पेशली अगर आप देखो तो ट्रेड कॉमर्स को लेकर के बर्नियर बातें करता है। उनमें देखो तो कैसे बर्नियर कहता है कि सारी दुनिया का चक्कर लगाने के बाद सोना यानी स्वर्ण, गोल्ड, गोल्ड सारी दुनिया का चक्कर लगाने के बाद भारत में आकर भारत के दलदल में दफन हो जाता। जो इस बात को स्पष्ट करता है बच्चों कि इसका मतलब है कि स्वर्ण की आवक यानी सोने की जो आवक थी भारत में वो जबरदस्त थी। यानी दूसरे शब्दों में कहें तो हमारे जो गुड्स थे, हमारा जो निर्यात था बहुत महत्वपूर्ण था।
यही कारण है ना कि आ, सोना खींचा चला आता था दलदल में। ऐसे शब्दों का प्रयोग बर्नियर जब कहता है शाहजहां को अकाउंट में रख के, शाहजहां के काल को यद्यपि स्वर्ण काल भी कहा जाता है, तो हम देखते हैं कि सारी दुनिया का चक्कर लगाने के बाद स्वर्ण आके, सोना आके भारत के दलदल में दफन हो जाता है। इसका मतलब है कि हमारे गुड्स की कितनी डिमांड थी, और यही प्रॉस्पेरिटी जो है, हमारी यही समृद्धता तो यूरोपियंस को खींच ले आती है। और अंत में हमारा जो कंजर्वेटिव दृष्टिकोण या राजनीतिक रूप से हम जो विभाजित थे, उसका परिणाम ये निकला कि हम गुलाम। इस तरह से भी इनको हम देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, 1303 में काकतीय शासकों की सेना ने निम्नलिखित में से किसकी सेना को वारंगल में परास्त किया? ठीक है, विकल्पों पे आए। ए इल्तुतमिश की, बी बलबन की, सी अलाउद्दीन खिलजी की और डी मोहम्मद तुगलक की। तो इसमें सी यानी अलाउद्दीन खिलजी की। लेकिन आप जानते हैं कि बाद में जब मलिक काफूर के नेतृत्व में बड़ी सेना आई, मलिक काफूर ने जो है वो एक बड़ी सेना लेकर जब आया, देवगिरी को जीता, फिर काकतीय अभियान, फिर इधर बल्लाल, वीर बल्लाल को, इन तीनों शक्तियों को हराया, जिसका विवरण जो है मीर खुसरो ने खजाइनुल फुतूह में दिया है कि किस तरह से दक्षिण के क्षेत्र को जीता गया। अब यहां ध्यान से सुनो, थोड़ी भी अगर आप हिस्ट्री पढ़े होगे, क्रोनोलॉजी दिमाग में रखोगे कि 1303 में शासक कौन था, अलाउद्दीन खिलजी था, तो अपने आप ही ये सारे विकल्प खारिज हो। बिल्कुल बहुत डेप्थ में स्टडी की जरूरत नहीं, बिल्कुल साधारण सी स्टडी की जरूरत है बच्चों। 1303 अगर आपके दिमाग में है तो 1303 में तो अलाउद्दीन खिलजी था, 1296 से लेकर के और 1320 तक खिलजी वंश था। अगर मान लीजिए किसी और को देता नाम तो आप कंफ्यूज भी करते। तो बेसिक अगर आप पढ़े हैं तो उसी आधार पर इस क्वेश्चन को आप सही कर लें। ओके, थैंक यू, मिलते हैं।